जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका Hp General Knowledge 53 के इस वीडियो लेक्चर में। तो इसमें हम अब कवर कर रहे हैं क्लर्क की आंसर कीज़। इसमें हम प्रश्न जो हैं वो 100 से लेकर 170 तक कवर करेंगे, जिसमें से कुछ प्रश्न जो हैं हमने पहले कवर कर चुके हैं और अब जो प्रश्न हम कवर करेंगे इसमें कुछ जो हैं रीजनिंग होंगे, कुछ इंग्लिश के होंगे, कुछ हिंदी के होंगे और कुछ जो हैं वो जीके के प्रश्न होंगे, जो कि 100 से लेके 170 तक के प्रश्न हैं। तो देर न करते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ। इसमें जो पहला प्रश्न है उसमें पूछा गया है कड़छम बांगतू जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, ये सतलुज नदी पर है। अगला जो प्रश्न है ये रीजनिंग से संबंधित प्रश्न है। रीजनिंग के प्रश्नों को हम हल ना करते हुए सीधे इसका ऑप्शन ही बताएंगे कि कौन सा उत्तर जो है वो सही है, क्योंकि अगर हम हल करके बताएंगे तो इसका जो इसमें जो है हमारा जो टाइम वेस्ट होगा और वीडियो थोड़ी लंबी बनेगी और बोरिंग लगेगी। तो सीधे सीधे हम प्रश्न को ही डिस्कस करेंगे। तो 101 प्रश्न है कि अंग्रे-, यदि अंग्रेजी वर्णमाला का द्वितीय अर्ध उल्टे क्रम में लिखा जाए तो बाएं से सोलहवें अक्षर के दाईं ओर छठा अक्षर कौन होगा? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन सी आएगा, आर ऑप्शन होगा। ऑप्शन सी सही जवाब है। अगले प्रश्न में जो है, यदि कंप्रोमाइज शब्द का प्रथम तथा छठा अक्षर आपस में बदला जाए और दूसरा तथा सातवां अक्षर और इसी तरह आगे, तो दाहिने से सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो इसका भी सही जवाब जो है वो होगा ऑप्शन ए होगा, वो एस अक्षर होगा। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है कौन सा अन्यों से भिन्न है? तो इसमें चार ऑप्शन है, पहला है वीसी, दूसरा है एफजी, तीसरा है पीक्यू, चौथा है टीवी। तो इसमें सही जो है ऑप्शन डी है, ये अन्यों से भिन्न है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है वो पूछा गया है यदि लाल को पीला कहा जाए, पीले को नीला, नीले को सफ़ेद, सफ़ेद को हरा, हरे को गुलाबी, गुलाबी को बैंगनी, तो स्वच्छ आकाश का रंग क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर है वो आएगा ऑप्शन बी, यानी कि सफ़ेद होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है नीचे दी गई श्रृंखला से ऐसे कितने नौ हैं जिनके आगे तीन तथा पीछे छः हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो आएगा ऑप्शन सी, यानी कि तीन इसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न जो है उसमें पूछा गया है एक मंदिर में बीस सोपान है, एक ही समय पर नरेंद्र से सोपान ऊपर चढ़ता है तथा अखिलेंद्र एक सोपान नीचे उतरता है। यदि दोनों एक ही समय पर शुरुआत शुरुआत करते हों तथा एक समान गति रखें तो नीचे में नीचे से कौन से सोपान पर वे दोनों मिलेंगे? तो इसका जो सही उत्तर है वो आएगा ऑप्शन ए, चौदहवें। अगले प्रश्न में पूछा गया है लड़कियों की एक पंक्ति में सुबह बाएं से दसवीं तथा रूपा दाएं से ग्यारहवीं है। जब वे दोनों आपस में अपना स्थान बदलती हैं, रूपा दाएं से पंद्रहवीं हो जाती है, सुबह का बाएं से कौन सा नंबर होगा? तो इसका जो सही उत्तर है वो आ रहा है ऑप्शन बी, यानी कि चौदहवां।
अगले प्रश्न में पूछा गया है, सुरेश अनिल से भारी है परंतु राजू से नहीं, अनिल जयेश से भारी है, कृष्णन सुरेश से भारी है परंतु राजू से हल्का है, सबसे भारी कौन है? तो इसका जो उत्तर आ रहा है वो आ रहा है राजू, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, मैथिली एक खुले क्षेत्र में पूर्व दिशा की ओर चलना चालू करती है तथा 35 मीटर चलने के बाद रुक जाती है। अब वह अपनी दाईं ओर मुड़ती है तथा 15 मीटर चलती है। अब उसे प्रारंभिक बिंदु तक पहुंचने के लिए न्यूनतम कितनी दूरी तय करनी पड़ेगी? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि इनमें से कोई भी नहीं। अगला प्रश्न है, यदि प्लस मतलब मल्टीप्लाई हो, मल्टीप्लाई मतलब माइनस हो और माइनस मतलब भाग हो और भाग का मतलब प्लस हो, तो ये जो इक्वेशन दी है सोलह भाग चार multiply three plus two minus six, ये क्या बनेगी? तो इसका जो सही उत्तर आ रहा है वो आ रहा है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका उत्तर आ रहा है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, हाल ही में पुनर्गठित आपदा जोखिम न्यूनीकरण के राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म का सभापति कौन है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है यूनियन होम मिनिस्टर जो है इसके सभापति हैं। और वहीं इसके जो वाइस चेयरमैन हैं वो है मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट के होम होम मिनिस्टर जो हैं वो इसके वाइस चेयरमैन हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है, महाराष्ट्र के किस एयरपोर्ट का नाम हाल ही में बदलकर छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट रखा गया है? तो ये रखा गया है औरंगाबाद एयरपोर्ट का, ऑप्शन ए सही जवाब है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है, हाल ही में United Nation Conference on Trade and Development द्वारा प्रकाशित आकलन के अनुसार कोरोना वायरस महामारी द्वारा किस देश के अर्थतंत्र को सबसे अधिक नुकसान हुआ है? तो ये हुआ है यूनाइटेड स्टेट, तो ऑप्शन ए सही जवाब है। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है, ताज़ा क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में भारत के किस अभियांत्रिकी संस्थान ने उच्चतम रैंक प्राप्त किया है? तो ये प्राप्त किया है आईआईटी बॉम्बे ने किया है। और आईआईटी बॉम्बे ने ये इसमें जो रैंक प्रा, प्राप्त किया है वो 44 रैंक प्राप्त किया है। वहीं आईआईटी दिल्ली ने जो रैंक प्राप्त किया है वो 47th रैंक प्राप्त किया है इसमें। तो सही जवाब आईआईटी बॉम्बे यानी कि डी ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, किस भारतीय ने एक सौ अट्ठाईसवां Commonwealth point of light award प्राप्त किया? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी जादव पयेंग ने, और इन्हें जो है वो फर्स्ट मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, वह समय सीमा कितनी है जिसके भीतर किसी सरकारी सेवक के विरुद्ध भ्रष्टाचार की शिकायत को लोकपाल को निपटना पड़ता है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए यानी कि 30 दिन के अंदर। अगला प्रश्न है, मोबाइल एप्लीकेशन हमसफर जो हाल ही में समाचारों में थी किस सेवा से जुड़ी हुई है? तो ये सही जवाब है ऑप्शन बी, यह ईंधन की होम डिलीवरी से जुड़ी हुई है।
और इसे जो शुरू किया है वो संतोष गंगवार ने किया है। अगले प्रश्न में पूछा गया है, मोहिउद्दीन यासीन ने हाल ही में किस देश के नए प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ग्रहण की है? तो ये की है मलेशिया के प्रधानमंत्री के तौर पर। ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा हाल ही में सतत विकास उद्देश्यों पर प्रथम पायलट परियोजना के लिए कौन से केंद्र शासित क्षेत्र का चयन किया है? तो ये किया है जम्मू कश्मीर, और ये कब किया है? ट्वेंटी एट्थ फरवरी को किया है। ये मेरी बर्थ डेट है। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है 2020 तक भारत की कितनी भाषाओं को पारंपरिक भाषा का दर्जा दिया गया है? तो ये दिया गया है छह भाषाओं को दिया गया है। और इसमें सबसे पहले जो दिया गया था तमिल को दिया था, 2004 में दिया था तमिल को, और वहीं इसके बाद संस्कृत को दिया था तो संस्कृत को 2005 में दिया था, फिर कन्नड़ को दिया था 2008 में दिया था, तेलुगु को भी 2008 में मिला था, मलयालम को 2013 में मिला था और उड़िया को मिला था इसमें 2014 को। कुल छः भाषाओं को इसका पारंपरिक भाषा का दर्जा मिला था। अगले प्रश्न जो है वो इंग्लिश से है, तो इसमें जो हमारा पहला प्रश्न है वो फिलिंग द ब्लैंक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो आ रहा है option C, he brought all his energy to bear upon the task. Option C सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में जो पूछा गया है उसमें भी फिलिंग द ब्लैंक्स है, इसमें जो सही जवाब है वो भी ऑप्शन सी होगा, distracted, the ship was distracted from the course by bad weather. अगला प्रश्न है, इसमें भी फिलिंग द ब्लैंक्स है और इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, यानी कि charge, Ajay was charged with a serious crime. अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है choose the correctly spelled word out of given alternative. तो इस, इसमें जो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है वो है ऑप्शन सी कंपेशनेट। अगले ट्वेंटी सेवन्थ में जो है वो है ऑप्शन ए, सॉरी ट्वेंटी सेवन में है इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन इसमें सही जवाब है ऑप्शन ए। वहीं ट्वेंटी एट्थ में जो है वो ऑप्शन we सही जवाब है सिंसियरली। वहीं ट्वेंटी नाइन्थ में जो है वो डी सबसे सही है, डिसिप्लिन। वहीं one thirty, oh sorry one thirty रह गया, वन थर्टी में जो है सी ऑप्शन सही है, ट्रस्टवर्दी। अगला जो प्रश्न है उनमें पूछा गया है choose the word opposite in meaning to the given word out of four alternatives. तो पहला है कॉन्फिडेंट, तो इसका जो अपोजिट वर्ड है वो है ऑप्शन ए डिफिडेंट। अगले के विनिवोलेंस का जो अपोजिट है वो है ऑप्शन सी। वहीं अगले का जो है 133 का ऑप्शन we सही जवाब है। वहीं 134 इसका जो सही जवाब है वो भी वी है।
135 पैशनेट का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए। अगले जो प्रश्न है उनमें पूछा गया है choose the one word substitution. तो 136 का एन असेंबली ऑफ हेरर्स का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए ऑडियंस। वहीं 37 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी। वहीं अगला प्रश्न है a person who helps you break the law, उसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी। और 139 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी। और 140 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी। अगले जो प्रश्न हैं वो हिंदी से जुड़े हुए हैं और इनमें हमें शुद्ध शब्द चुनने हैं। तो 141 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी स्वाभाविक। 142 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए यानी कि टिप्पणी। सॉरी, 142 का ए है श्रीमान और 142 का भी, 143 का भी ए है टिप्पणी। और 144 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन, ऑप्शन डी सही जवाब है इसका। 145 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी निरीक्षण। अगले प्रश्नों में हमें पर्यायवाची शब्द चुनने हैं। इनमें 146 का जो सही जवाब है वो, वो है ऑप्शन ए उत्कर्ष। वहीं उग्र का जो पर्यायवाची शब्द है वो है ऑप्शन डी। 148 का ऑप्शन सी सही जवाब है। 149 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए। और 150 का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी। अगले जो प्रश्न है उनमें हमें मुहावरों के उपयुक्त अर्थ चुनने हैं। तो 151 का जो मुहावरा है वो है ठिकाने लगाना, यानी कि इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए मारना। 152 का है घात में रहना, घात में रहने का सही जो मुहावरा है वो है बुरा करने का अवसर ढूंढना। 153 का कागज भरना, कागज भरना का मतलब है यहाँ पर व्यर्थ लिखना। और 154 का है नेत्रहीन में जो समास है वो है तत्पुरुष समास है, ऑप्शन ए सही जवाब है। लेखक का जो स्त्रीलिंग है वो है लेखिका, ऑप्शन डी सही जवाब है। 156 सज्जन का जो बहुवचन है वो है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं है, सज्जन का बहुवचन सज्जनों होता है। 157 दाता का विपरीतार्थ जो शब्द है वो है ऑप्शन ए कृपण।
वहीं अगले जो प्रश्न है उनमें हमें सही अर्थ चुनने हैं। तो इरेगुलरिटी जो उसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी यानी कि अनियमितता। अगला प्रश्न है, इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी कार्यान्वयन, इम्प्लीमेंटेशन का कार्यान्वयन। वहीं डेलीगेशन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए शिष्टमंडल। अगला प्रश्न है, हु डिस्कवर हड़प्पा इन 1921। तो 1921 में हड़प्पा की जो डिस्कवरी की थी, खोज की थी, वो राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है the word Aryan literally mean, literally इसका मतलब जो है वो है नोबल मैन से है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी जन्म से उच्च। अगला जो प्रश्न है उसमें पूछा गया है सरस्वती नदी का वैदिक नाम क्या है, ऋग्वैदिक नाम क्या है। तो सरस्वती नदी का जो है वो ऋग्वैदिक नाम से इसे अन्न, अन्नदाता भी, अन्नदाती भी कहा जाता था, परंतु इसको जो सदा नीरा भी कहा जाता था। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा शासक गौतम बुद्ध का समकालीन था? तो ये बिंबिसार था। अगले प्रश्न में पूछा गया है बुद्ध के उपदेशों का संग्रह किसमें है? तो ये धर्मचक्र परिवर्तन में है, इनमें से कोई भी नहीं होगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न है, अशोक का शासन का सिद्धांत तथा धम्म की नीति किस लेख में अंकित है? तो ये स्तंभ लेख में अंकित है। ऑप्शन सी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, द कैपिटल ऑफ पल्लवास, पल्लवों की राजधानी क्या थी? तो ये कांचीपुरम थी। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, दिल्ली के सल्तनत, दिल्ली के किस सुल्तान ने कुतुब मीनार का काम पूर्ण करवाया था? तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने ये काम पूरा करवाया था, इल्तुतमिश ने ये पूरा करवाया था। अगला प्रश्न है, इसमें पूछा गया है निकोला कॉन्टी एक प्रवासी किस देश का था? तो ये इटली का था। ऑप्शन ए सही जवाब होगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है तुजुक ए बाबरी किसने लिखी थी? तो तुजुक ए बाबरी ये लिखी थी बाबर ने लिखी थी। ऑप्शन ए सही जवाब है। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल को आप इसलिए सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में आने वाली वीडियोस की अपडेट जो है वो आपको टाइम टाइम पर मिलती रहे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।